बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हाँ, working capital and current asset management का चैप्टर हम डिस्कस कर रहे थे। टेबल ऑफ कंटेंट में देखें तो प्रीवियस वीडियोस के अंदर हमने working capital introduction, cash management, inventory management discuss कर लिया। इस वीडियो के अंदर हम Account Receivable को किस तरह मैनेज करते हैं वो डिस्कस करेंगे। Working capital में हमने कहा था कि तीन वेरिएबल्स होते हैं, इन्वेंट्री, कलेक्शन एंड पेमेंट्स। तो कलेक्शन किससे की जाती है? Account Receivable से। तो इस चैप्टर में बेसिकली हमने इसी को डिस्कस करना है। तो सबसे पहले डेफिनेशंस पढ़ लेते हैं। What is the account receivable management? कहता है second components of the cash conversion cycle is average collection period. The average length of the firm from the sale on credit until the payment become usable fund to the firm. The collection period consist of two part. दो, दो हिस्से हैं इसके। पहला हिस्सा क्या है कि आपने चीज़ बेची, चीज़ बेची और वो क्रेडिटर बन, अकाउंट पेएबल Receivable बन गए, बन गया। तो उससे पेमेंट जब ली तो कितना टाइम पीरियड है। मसलन आपने तीन महीने क्रेडिट पे दिया, चार महीने क्रेडिट पे दिया, ये पहला पोर्शन है। कहता है sale unit until the customer mail the payments. छः महीने बाद उसने चेक भेजा। अब जो आपने चेक भेजा उसको भी टाइम लगेगा कैश में कन्वर्ट होने के लिए। That is the second part, payment is made until the firm collect the fund. तो दो पोर्शन उसने कर दिया Account Receivable को मैनेज करने के कि आपने क्रेडिट दिया कितने पीरियड के लिए, जब क्रेडिट रिसीव हो गया तो उसको कैश में कन्वर्ट करने पे कितना टाइम पीरियड लगा। तो इन दो चीज़ों को मैनेज करना है। अच्छा, अब इसको मैनेज करने के लिए हम कहते हैं कि इसमें फाइव सीज होते हैं, ठीक है। सीज ऑफ द क्रेडिट कि हम किस बेस पे ऑर्गेनाइजेशन डिसाइड करती है कि किसको क्रेडिट देना है, कितना क्रेडिट देना है, कितने टाइम का क्रेडिट देना है, ये सारी चीज़ें हम पांच चीज़ों के ऊपर एनालिसिस करते हैं। उनमें सबसे पहले तो करेक्टर, करेक्टर किसका देखा जाएगा, जो क्रेडिट लेने आया उसका करेक्टर। करेक्टर से मैं बेसिक मतलब क्या, उसका बैकग्राउंड देखेंगे कि भाई अगर इसको पहले लोन दिया था या पहले क्रेडिट दिया था तो इसने टाइम पे पेमेंट की थी कि तंग किया था, दैट वो उसका करेक्टर बताएगा उसका। कहते the applicant record of the meeting past obligations, के टाइम पे पेमेंट्स की कि नहीं की। सेकंड चीज़ हम देखेंगे उसकी कैपेसिटी, कि उसकी पसली भी है वापस देने की कि नहीं। मतलब ये ना होना कि एक पर्सन है उसकी, उसकी जो सोर्स ऑफ इनकम है वो दस हज़ार मंथली है और आप उसको, उसको जो लोन दे रहे हैं वो बारह हज़ार मंथली पे दे रहे हैं, ठीक है। तो वो, वो इसका मतलब कंफर्म है कि वो आपको पेमेंट्स नहीं करेगा क्योंकि उसकी पसली नहीं है, उसके बाद कैपेसिटी नहीं है पैसे वापस करने की। तो कहता है the applicant ability to repay the request credit, कि ये चेक किया जाएगा। तीसरा हम कैपिटल देखते हैं कि इसके पास टोटल सरमाया कितना है, ये कितना पैसा अगर बिजनेस के लिए कोई इन्वेस्टमेंट लेने आया, किसी ने दुकान बनाई है कपड़े की और वो क्रेडिट पे होलसेलर के पास चले गया कपड़ा क्रेडिट पे लेने के लिए, तो सबसे पहले देखेगा इसकी दुकान में आके इसने अपना के पैसा कितना डाला, पता चले सारे लोगों से उधार पकड़ा हुआ है फिर भाग गया, सारे लोग उसके पीछे पीछे। लेकिन अगर एक पर्सन है उसने दस लाख का अपना माल डाला हुआ है तो जिसके पास जाएगा सप्लायर के बाद वो देखेगा यार दस लाख इसने अपना लगाया, इसका मतलब ये सीरियस है बिजनेस करने के लिए, तो हो सकता है वो लाख दो लाख का आपको क्रेडिट पे माल दे दे। सीरियसनेस पता चलेगा ना जब आपका अपना कैपिटल इन्वेस्ट होगा। तो कहता है applicant debt relative to equity, मतलब डेट टू इक्विटी रेशियो देखेगा कि टोटल कैपिटल में डेट कितना है इसका और इक्विटी कितनी है। उसके बाद कोलेट्रल, कोलेट्रल का मतलब है नॉन करंट एसेट। देखें जब भी आप क्रेडिट देते हैं किसी को या लेते हैं, हमेशा डर रहता है डिफॉल्ट होने का। डिफॉल्टर से बचने के लिए क्या उसके नॉन करंट एसेट है कि अगर मुझसे कोई लोन लेके जाता है, मुझे अगर कोई, मुझे पता है कल को अगर ये नहीं देगा तो मैं इसके घर को बेच के पैसे पूरे कर लूँगा, इसकी गाड़ी बेच के पैसे पूरे कर लूँगा। लेकिन अगर उसके पास एसेट्स ही नहीं है तो क्रेडिट देते वक्त लोग डरेंगे कि अगर ये कल को डिफॉल्ट कर जाता है, सारी चीज़ें अपनी जगह कि उसकी हिस्ट्री बहुत अच्छी है, उसका कैपिटल बहुत अच्छा है, वो सिंसियर है बिजनेस से, लेकिन डिफ़ॉल्ट का रिस्क तो हमेशा रहता है, ठीक है। तो अगर वो डिफ़ॉल्ट कर जाता है तो मैंने अपने पैसे कहाँ से पूरे करने, तो उसके लिए हम कोलेट्रल देखेंगे कि मोर्टगेज के लिए, कोई सिक्योरिटी के लिए कोई इसके पास नॉन करंट एसेट है कि नहीं है। और उसके बाद कंडीशन, कंडीशन किसकी, मार्केट की कंडीशन देखेंगे। मसलन लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन में कोई आ जाए जी मुझे कपड़ा क्रेडिट पे दे दे दुकान, मुझे पता मार्केट चल नहीं रही, लोग घरों से निकल नहीं रहे, मैं कपड़ा कपड़ा इसको क्रेडिट पे दूंगा, ये पैसे देगा कहाँ पर। इसके बाद एसेट भी सब कुछ है और लेकिन सर्कल ही नहीं है इस टाइम, कंट्री की कंडीशंस ही ऐसे नहीं है, पॉलिटिकल कंडीशन, इकोनॉमिकल कंडीशंस ऐसी नहीं है कि ये मुझे वापस दे सके, ठीक है, तो उसको क्रेडिट नहीं दिया जाएगा। तो वो कहता है कि current general and industrial specific economic conditions जो हैं, ये पांच सीज जो हैं इनको देखते हुए डिसाइड किया जाता है कि किस पर्सन को क्रेडिट कितना देना, ठीक है, क्रेडिट देना है कि नहीं देना, अमाउंट कितनी मेंशन कैलकुलेट की जाएगी, डेज कैलकुलेट किए जाएंगे, कितने दिन के लिए कैलकुलेट देना है, तो ये हम देखते हैं। इसके बाद जो मेन चीज़ होती है account receivable management में क्रेडिट स्कोरिंग, तो तीन चीज़ें हम देखते हैं। उसके बाद क्रेडिट स्कोरिंग है। क्रेडिट स्कोरिंग का मुराद है कि हर कस्टमर की जिसको क्रेडिट पे चीज़ देनी होती है उसका स्कोर बना दिया जाता है, उसका मतलब लिस्ट डाउन आप हायरार्की बना देते हैं। जिस तरह पाकिस्तान के अंदर हमारे यहाँ, पाकिस्तान के अंदर या मूडी का नाम सुना होगा, वो स्केलिंग करती है A double A triple A B positive C. Pakistan का भी स्केल आपने सुना होगा, न्यूज़ में आता है। तो वो क्या करते हैं कि इसकी क्रेडिट क्रेडिट स्क्रूटनी करके कि उसकी ये जो पांच वैल्यूज़ थी, इन वैल्यूज़ की बेस के ऊपर कैलकुलेशन करके उसको स्केल दे देते हैं कि इसकी क्रेडिट स्कोर कितना है। एक्सीलेंट है, एक्सीलेंट का मतलब है कि इसको स्कोर सबसे ज़्यादा है, इसका मतलब हर कंपनी इसको क्रेडिट देने के लिए तैयार हो जाएगी। गुड है, फेयर है, पुअर है। पुअर का मतलब है कि इसकी कैपेबिलिटी नहीं है, अब उसके अंदर हो सकता है कि इसकी हिस्ट्री ठीक ना हो, हो सकता है इसके पास वसाइल ना हो वापस देने के, हो सकता है कंडीशंस अच्छी ना हो। तो पुअर का मतलब यह है कि इसको क्रेडिट देते हुए ज़रा सोच समझ के कि वापस आने के चांसेस बहुत कम है। कहता है credit scoring is the procedure resulting in the score that measure an applicant overall credit strength derived and the weightage, uh, weighted average of the score of the various credit characteristics। वो क्रेडिट कैरेक्टरिस्टिक्स क्या थे, ये फाइव थे, इसकी बेस के ऊपर वेट किया जाता है।
अच्छा, उसके बाद जब आप क्रेडिट देते हैं किसी को तो क्रेडिट देने से ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर तीन चीज़ों के ऊपर उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट आ रहा होता है। एक सेल पे डायरेक्ट इम्पैक्ट आ रहा होता है, एक Account Receivable पे और एक बैड डेट्स पे। जब आप किसी को, जब आप क्रेडिट देना शुरू कर देते हैं अपनी सेल के ऊपर तो एक चीज़ तो ज़हन में रखिएगा, आपकी सेल इंक्रीज होगी, ठीक है, Account Receivable इंक्रीज हो जाएंगे। और जब सेल इंक्रीज होती है और Account Receivable, Account Receivable का मतलब है पीरियड बढ़ गया, आप लोग क्रेडिट पे लेके जा रहे हैं, जितने लोग क्रेडिट पे लेके जाएंगे बैड डेट्स के बढ़ने के चांसेस भी उतने ज़्यादा हो जाएंगे। तो यहाँ पर वन बाय वन तीनों वेरिएबल को देखते हैं। वो कहता है सेल वॉल्यूम इंक्रीज होगा, सेल वॉल्यूम इंक्रीज होने से प्रॉफिट पे क्या इंपैक्ट आता है, वो हमेशा पॉजिटिव साइड पर जाएगा। लेकिन Account Receivable जब इंक्रीज होंगे तो इट्स मीन आपकी इन्वेस्टमेंट ऑफ Account Receivable बढ़ गई, उतने दिन के लिए आपका पैसा ज़्यादा बाउंड हो रहा है। जब पैसा ज़्यादा बाउंड हो रहा है तो आपके पास Account Receivable अगर इंक्रीज होते हैं तो पैसा ज़्यादा बाउंड होने की वजह से आपका इम्पैक्ट क्या आएगा, प्रॉफिट पे नेगेटिव आएगा। और इसी तरह मैंने कहा जितनी ज़्यादा आप क्रेडिट पे सेल करेंगे तो बैड डेट्स तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, लेकिन उसका इम्पैक्ट प्रॉफिट पे क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। तब ऑर्गेनाइजेशन ने क्या सोचना होता है क्रेडिट लिमिट लगाते वक्त कि हमें क्रेडिट लिमिट लगानी है कि नहीं लगानी। तो किस बेस पे देखती है, वो देखती है कि ये एक चीज़ पॉजिटिव है और दो चीज़ नेगेटिव है, तो इनकी वैल्यू कैलकुलेट करके देखती है कि पॉजिटिव वैल्यू ज़्यादा आ रही है कि नेगेटिव वैल्यू ज़्यादा आ रही है। अगर positive value are greater than negative value तो हम कहेंगे कि हमें अपना स्टैंडर्ड जो है वो क्रेडिट पीरियड जो बढ़ा लेना चाहिए, इंक्रीज कर लेना चाहिए। और अगर पॉजिटिव वैल्यू जो है वो लेस देन नेगेटिव वैल्यू के फ़ायदा कम हो रहा है, नुकसान ज़्यादा हो रहा है, तो हम कहेंगे कि हमें अपना पीरियड नहीं बढ़ाना चाहिए या इसको कम कर लेना, क्रेडिट पीरियड को मैनेज कर कम कर लेना चाहिए। तो इसकी बेस पे तो पहला था हम स्क्रीनिंग करते हैं। उसके बाद एक और काम क्या करते हैं हम लोग, क्रेडिट स्टैंडर्ड डिसीजंस करते हैं। तो वो जो हमने डिसीजन किया तो हमने कहा तीन जगह पे उसका इम्पैक्ट आता है। पहला इम्पैक्ट क्या आता है, सेल इंक्रीज हो जाती है। सेकंड इम्पैक्ट क्या आता है, Account Receivable पे। थर्ड इम्पैक्ट बैड डेट्स पे। तो ये एक फुल फ्लैश टेबल है जिसको हम यूज़ करते हैं कि हम ये देखते हैं कि जी किस क्रेडिट स्टैंडर्ड चेंज करने से कि दस की जगह हमने कहा पहले दस दिन का क्रेडिट देते थे, हमने कहा जी पंद्रह दिन का क्रेडिट देंगे। अब पंद्रह दिन का क्रेडिट देने से टोटल कंट्रीब्यू एडिशनल प्रॉफिट क्या आया हुआ, सेल में टोटल कंट्रीब्यूशन कितना, सेल में इंक्रीज कितना आया भाई, प्रॉफिट सेंस में कंट्रीब्यूशन कितना हुआ सेल में। अच्छा, उसके बाद वो कहता है सेकंड हमने कहा Receivable, तो जी दस की जगह पंद्रह दिन के लिए पैसा बाउंड हो रहा है तो हमारी cost of marginal account receivable कितनी होगी, तो वो हम कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, कॉस्ट। और थर्ड हमने कहा था कि जब दस की जगह पंद्रह दिन जाएंगे तो क्रेडिट जितने ज़्यादा टाइम पीरियड के लिए होता है लोगों के भागने के चांसेस उतने ज़्यादा, मीन्स के बैड डेट्स के बढ़ने के चांसेस उतने ज़्यादा। तो तीसरी चीज़ हम ये, तो ये फुल फ्लैज एक टेबल है जो हम सॉल्व करते हैं। लेकिन आसानी के लिए हम क्या करते हैं, हम ये टेबल प्रिपेयर नहीं करते। हम क्या करते हैं, पहला आइटम क्या था हमारे पास, एडिशनल, हमने additional profit contribution for sale था। सेकंड था cost of marginal investment on account receivable है। और थर्ड पोर्शन क्या है हमारे पास, बैड डेट्स का, कि cost of the marginal bad debts. तो हम तीनों को सेग्रीगेट करके अलग अलग कैलकुलेट करते हैं।
और अलग अलग कैलकुलेट करके फिर इस टेबल के अंदर डेटा पुट करके हम चेक कर लेंगे कि हमारा प्रॉफिट ज़्यादा हुआ है कि कम हुआ है। अगर नेट प्रॉफिट हमारा बढ़ गया तो हम कहते हैं कि स्टैंडर्ड क्रेडिट पीरियड जो बढ़ाया वो बिल्कुल ठीक बढ़ाया, और अगर क्रेडिट हमारा प्रॉफिट नेगेटिव में चला गया तो हम कहेंगे कि हमें ये बढ़ाना नहीं चाहिए। तो वन बाय वन इनको हम डिस्कस करते हैं। फर्स्ट में हम देखते हैं कि सेल किस तरह कैलकुलेट करते हैं एक्स्ट्रा, फिर हम कॉस्ट ऑफ द इन्वेस्टमेंट देखेंगे Account Receivable में, फिर बैड डेट्स की देखेंगे थर्ड पे। तो ये एक एग्जांपल लेके चलते हैं हम, वन बाय वन इस एग्जांपल को सॉल्व करेंगे। तो एग्जांपल कहता है डी टू डी टी एक कंपनी है, manufacture the leather tools, leather tools बनाते हैं। Currently sell selling a product for ten unit, ठीक है। Sale for the last year sixty, अब एक चीज़ बेचते हैं, सेल प्राइस उसकी आगे टेन, पिछले साल में सिक्सटी थाउजेंड यूनिट उन्होंने सेल आउट की है। The variable cost per unit six दिया हुआ है और टोटल फिक्स कॉस्ट दे दिया उसने वन ट्वेंटी थाउजेंड, ये टोटल फिक्स कॉस्ट दे दी। इट्स मीन देखें उसने ये भी बता दिया वेरिएबल कॉस्ट कितनी है, सेल प्राइस भी बता दिया और टोटल फिक्स कॉस्ट भी बता दिया और नंबर ऑफ यूनिट भी बता दिया। ओके, आई कहता है D currently the relaxing of the credit standard that is anticipated to increase five percent of sale. वो कहता है कि वो चाह रहे हैं कि क्रेडिट पीरियड को बढ़ाए, तो ये कंफर्म है, हमने पीछे भी देखा इस स्लाइड में भी कि क्रेडिट पीरियड बढ़ेगी तो सेल क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो वो कह रहा है कि क्रेडिट पीरियड बढ़ाए फाइव परसेंट, तो आपकी इस टाइम सेल कितनी है सिक्सटी परसेंट, फाइव परसेंट बढ़ेगी तो सिक्सटी परसेंट का अगर आप टेन परसेंट लें तो सिक्स थाउजेंड, उसको डिवाइड बाय टू करें तो थ्री थाउजेंड, तो इसका मतलब तीन तीन हज़ार यूनिट ज़्यादा बिकेंगे। तो वो यहाँ पर बता भी रहा है कि आपके टोटल यूनिट कितने हो जाएंगे, sixty three thousand unit sell out हो जाएंगे। उसके बाद कहते हैं it also anticipated that the average collection period will increase thirty to forty. It's mean कि पहले आपके पास तीस दिन का क्रेडिट जाता है, अब कितना जाएगा आपका उनतालीस दिन का क्रेडिट जाएगा। उसके बाद कहता है the bad debts expense will increase one percent of sale to two percent. Mean कि जब ये साठ हज़ार यूनिट बिकते थे तो वन परसेंट ऑफ सेल जो था वो आपका बैड डेट्स हो जाता था, और जब आप रिलैक्स करेंगे सिक्सटी थ्री थाउजेंड यूनिट बिकेंगे तो उधर से बैड डेट्स भी बढ़ गए और वो कितने हो गए टू परसेंट। कहता है opportunity cost of the time tying fund up to the receive fifteen percent. Receivable के लिए जो फंड चाहिए होगा उसको जब आप कहीं से अरेंज करेंगे तो उसके ऊपर पंद्रह परसेंट आपको क्या पे करना पड़ेगा, टैक्स। अब पूछेगा क्या, सिंपल क्वेश्चन ये है कि तीस से पैंतालीस दिन पे जा रहा है, तीस दिन का क्रेडिट था, अब उस पर किस पे जा रहा है, पैंतालीस दिन पे, ये जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। तो उसके लिए हमें ये तीन चीज़ें कैलकुलेट करने हैं। तीस से पैंतालीस दिन पे जाएंगे हमारी सेल के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा, तीस से पैंतालीस दिन पे जाएंगे हमारे Account Receivable की कॉस्ट पे क्या फ़र्क पड़ेगा, तीस से पैंतालीस दिन पे जाएंगे तो हमारी बैड डेट्स की कॉस्ट पे क्या फ़र्क पड़ेगा।
अगर बेनिफिट ज़्यादा होगा, कॉस्ट कम होगी, तो हम कहेंगे 30 से 45 दिन के क्रेडिट पर चले जाएं, और अगर कॉस्ट ज़्यादा होगी बेनिफिट कम होगा तो हम कहेंगे कि ये जो रिलैक्स कर रहे हैं पीरियड ये नहीं करना चाहिए। तो वन बाय वन पहला एलिमेंट क्या था हमारे पास एग्जाम्पल में कि एडिशनल कैलकुलेशन करनी थी कि additional profit contribution from the sale. तो उसका फार्मूला क्या होता है, प्रपोज सेल यूनिट निकालने हैं, उसमें से माइनस कर दें sale unit, present sale unit minus कर दें, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट से मल्टीप्लाई कर लें। एक तरीका ये है। दूसरा तरीक़ेकार क्या है कि आप क्या करें कि टोटल सेल कैलकुलेट कर लें, कि सेल कंट्रीब्यूशन कैलकुलेट कर लें प्रेजेंट। अच्छा, प्रेजेंट में अगर कैलकुलेट करेंगे, प्रेजेंट सेल कैलकुलेट करते हैं, कंट्रीब्यूशन निकाल रहे हैं हम, तो प्रेजेंट में देखें हमारे पास यूनिट कितने थे, ये मेंशन किया हमें 60,000 यूनिट थे, और एक यूनिट के ऊपर आपके पास सेल प्राइस थी 10 और वेरिएबल कॉस्ट थी 6। और आपको याद हो कंट्रीब्यूशन का फार्मूला क्या होता है हमारे पास, हमने पहले भी किया था लीवरेज के चैप्टर में, सेल माइनस वेरिएबल कॉस्ट। तो यहाँ पर डेटा पुट करें, 60,000 हमारे पास यूनिट थे और सेल प्राइस थी 10, वेरिएबल कॉस्ट थी 6, तो कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारे पास 4 आ गया पर यूनिट कंट्रीब्यूशन। 60 से मल्टीप्लाई करेंगे, 6 को 4 से दिए 24, 2 4, ये आ गया आपके पास, ये आपके पास प्रेजेंट। और प्रपोज अगर हम कैलकुलेट करते हैं, प्रपोज सेल की अगर हम बात करें तो प्रपोज सेल हमारे पास 63,000 था, यहाँ पर 10 माइनस 6 था, तो 63 को 4 से मल्टीप्लाई करें, ये हमारे पास आ गया। और इसके अंदर चेंज देख लें तो 12,000 हमारे पास चेंज आ गया। अच्छा, दूसरा तरीका ये जो फार्मूला था इसमें डेटा पुट कर लें, उसमें उसने क्या बोला था, उसने कहा था सबसे पहले प्रपोज सेल यूनिट देखें, प्रपोज सेल यूनिट थे 63,000, ये आपके पास आ गए। उसके बाद उसने कहा था प्रेजेंट सेल यूनिट देखें, वो था हमारे पास 60,000। कंट्रीब्यूशन पर यूनिट देख लें तो वो कितना था, 10 माइनस 6, तो वो आ गया था 4, तो मल्टीप्लाई कर दें 4 से, तो यहाँ पर आ गया 3000 multiply by 4 is equal to 12,000। तो आप दोनों में से कोई भी मेथड यूज़ कर सकते हैं। तो पहला तो पहला पोर्शन जो था कि चेंज करने से प्रॉफिट पे कितना फ़र्क पड़ेगा, तो प्रॉफिट आपका कितना इंक्रीज हो जाएगा, 12,000 से प्रॉफिट इंक्रीज हो जाएगा। तो ये जी पहला पॉइंट तो हमारा कैलकुलेट हो गया। अब सेकंड पॉइंट पे आते हैं कि cost of marginal investment in account receivable कितनी हुई, तो उसकी कैलकुलेशन देखें तो हमने ये टेबल याद रखना है। इसमें हम क्या करते हैं, सबसे पहले average investment under the proposed plan देखेंगे और फिर average investment under the present plan. अब इन्वेस्टमेंट कैलकुलेट करते वक्त हम फार्मूला यूज़ करते हैं। फार्मूला क्या होता है, total variable cost of the annual sale divide by turnover of the account receivable. अब टोटल वेरिएबल कॉस्ट किस तरह कैलकुलेट होगी अगर हम डेटा पुट करें, हमारे पास प्रपोज के अंदर, प्रपोज के अंदर टोटल नंबर ऑफ यूनिट कितने हैं हमारे पास 63,000।
तो हमारे पास सिक्सटी थ्री थाउजेंड यूनिट्स आ गए और एक यूनिट पे उसने पूछा सेल, तो एक यूनिट पे सेल कितनी हो रही थी, six. Variable cost of sale है, वेरिएबल तो सिक्स आ गया। इसको डिवाइड कर देंगे turnover of the account receivable. अब Account Receivable टर्नओवर का फार्मूला क्या होता है, three sixty five divide by average collection period. अब एवरेज प्रपोज में एवरेज कलेक्शन पीरियड कितना है, फोर्टी फाइव डेज का, ठीक है। तो हमने क्या करेंगे यहाँ पर three sixty five divide by forty five, तो इसको कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास आया, जब इसको मल्टीप्लाई किया ऊपर वाले को तो ये आएगा three seven eight triple zero, और ये जब कैलकुलेट करेंगे three forty five multiply divide by forty five तो एट पॉइंट वन वन, तो जब ये कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारे पास आ four double six zero nine point one two आ गया, ठीक है। इसी तरह हम नीचे वाली कैलकुलेशन कर लेंगे। नीचे हमने अब देखें यहाँ पर प्रेजेंट, तो प्रेजेंट में यूनिट कितने थे हमारे पास, sixty thousand, sixty multiply by six करेंगे और यहाँ पर थ्री सिक्सटी फाइव मल्टी उसको डिवाइड कर देंगे, हमारे पास अब थर्टी डेज थे, प्रेजेंट में तीस दिन का क्रेडिट दे रहे हैं तो थर्टी डेज, तो कैलकुलेट करेंगे तो ये ऊपर वैल्यू आ जाएगी three six zero triple zero और नीचे कैलकुलेशन में आ जाएगी ट्वेल्व पॉइंट वन। अच्छा, आपने राउंड ऑफ से बचने के लिए क्या करें, डायरेक्ट एक ही दफ़ा कैलकुलेटर पे कैलकुलेशन कर लें, तो total value two nine seven five two बस। अच्छा जी, ये अब आप यहाँ पर डिफरेंस कैलकुलेट कर लें, तो डिफरेंस कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर marginal investment and account receivable दोनों में फ़र्क आ जाएगा, कितनी इन्वेस्टमेंट का फ़र्क पड़ेगा। तो इन्वेस्टमेंट ज़ाहिर बढ़ गई, तो कितना nine six seven five eight six one, okay. अब ये, ये तो हमारे पास टोटल अमाउंट कैलकुलेट हो गई, ये अमाउंट कैलकुलेट हो गई कि हमें कितना पैसा ज़्यादा चाहिए होगा। अब उसने क्वेश्चन में बताया हुआ है कि रेशो से रेट से, तो उसने बताया हुआ है क्वेश्चन के अंदर कि पंद्रह परसेंट हमें फाइनेंसिंग पे करनी है, जो इंटरेस्ट पे करना है, तो इसका मल्टीप्लाई कर देंगे इसको पॉइंट वन फाइव से, तो आपके पास कॉस्ट आ जाएगी कि कॉस्ट ऑफ मार्जिनल इन्वेस्टमेंट कितनी है। टू फाइव टू एट जो है हमारे पास टोटल इंटरेस्ट है जो बढ़ जाएगा अगर हम तीस से पैंतालीस दिन पे जाते हैं। तो ये हमारे पास सेकंड पॉइंट आ गया था। थर्ड पॉइंट था हमारे पास बैड डेट्स कितने बढ़ेंगे। तो बैड डेट्स की बात करें तो हमारे पास देखें कि हमारे पास प्रपोज प्लान के अंदर बैड डेट्स कितने हैं। तो देखें उसने क्वेश्चन के अंदर मेंशन किया हुआ है, अगर हम यहाँ पर क्वेश्चन को ज़हन में रखें तो उसने कहा कि टू परसेंट ऑफ सेल, ठीक है। तो यहाँ पर कैलकुलेशन कर लेंगे टू परसेंट ऑफ सेल की। तो यहाँ पर देखें इस टाइम हमारे पास यूनिट थे सिक्सटी थ्री थाउजेंड, एक यूनिट की प्राइस थी टेन और उसके ऊपर पॉइंट जीरो टू जो है हमने बैड डेट्स हो जाने। अच्छा, उसके बाद हमें यहाँ पर चाहिए प्रेजेंट, तो प्रेजेंट याद हो तो हमारे पास सिक्सटी थाउजेंड यूनिट थे, एक यूनिट टेन डॉलर का था, बट उसके ऊपर बैड डेट जो थे हमारे पास सिर्फ वन परसेंट थे, सिक्स थाउजेंड, ठीक है। तो हमारे पास कॉस्ट ऑफ बैड डेट्स कितना पड़ा, कॉस्ट ऑफ बैड डेट्स आ गया हमारा सिक्स थाउजेंड। अच्छा जी, अब ये तीन चीज़ें हमारे पास कैलकुलेट हो गई। हमें कैलकुलेशन के लिए ये तीन चीज़ें चाहिए थी। एडिशनल प्रॉफिट, तो यहाँ पर हमने एडिशनल प्रॉफिट कैलकुलेट किया, वो बारह हज़ार है, बारह हज़ार हमें प्रॉफिट हुआ। लेस करना था कॉस्ट ऑफ मार्जिनल, तो कॉस्ट ऑफ मार्जिनल हमारा आया टू फाइव टू एट, तो टू फाइव टू एट हम बीच में से लेस कर देंगे। और उसके बाद हमने लेस करना था cost of marginal bad debts, तो वो हमारे कैलकुलेट हुआ छः हज़ार छः सौ, तो छः हज़ार छः सौ इसमें से लेस कर देंगे। तो कैलकुलेट करें कि हमें उस पीरियड को एक्सटेंड करने पे कितना बेनिफिट हुआ, एडिशनल बेनिफिट 2872 हमें एडिशनल बेनिफिट हुआ। तो अब क्वेश्चन ये था कि हमने उसने ये पूछना था कि हमें एक्सटेंड करना चाहिए तो नहीं करना चाहिए, तो हमें एक्सटेंड करना चाहिए क्योंकि 30 से हम जब 45 डेज पे जाते हैं तो हमारे प्रॉफिट के अंदर इतना इंक्रीज आ रहा है, तो हमें ये पीरियड जो है एक्सटेंड कर लेना चाहिए। और ये थर्ड जो पॉइंट होता है क्रेडिट Account Receivable की मैनेजमेंट के अंदर, that is change the credit term. Just like जिस तरह हमने पिछला क्वेश्चन जो दिया वो उसमें देखा क्रेडिट टर्म में चेंज किया था पीरियड वाइज कि आपने उसकी पीरियड को रिलैक्सेशन कर दिया था, यहाँ पर क्रेडिट टर्म को रिलैक्सेशन। क्रेडिट टर्म से मुराद क्या है कि आपने जो डिस्काउंट कोई ऑफर कर देते हैं, कैश डिस्काउंट के पीरियड को चेंज कर देते हैं, क्रेडिट पीरियड को चेंज कर देते हैं, तो ये तीन चीज़ें होती हैं इसके अंदर। अब इसके अंदर फॉर एग्जांपल हम एक वर्ड यूज़ कर रहे होते हैं क्रेडिट टर्म 210 नेट 30। अब इसका मतलब क्या होता है कि टोटल क्रेडिट पीरियड है 30 डेज़ का, ये टोटल क्रेडिट पीरियड है। अगर कोई कस्टमर 10 डेज़ के अंदर रिटर्न कर देगा तो उसे 2% डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये इसका बेसिकली मरकज, इसके मीनिंग होते हैं। The discount is 2%, the discount period is 10 days and the credit period is 30 days. अब इसका फ़ायदा क्या होता है? देखिए फ़ायदा ये है कि आपने 30 डेज का क्रेडिट दिया हुआ है तो Account Receivable कलेक्शन पीरियड वगैरह जो होगा वो 30 डेज़ के हिसाब से आपको फाइनेंसिंग 30 डेज़ के हिसाब से करनी होगी। अगर आप 10 डेज़ की ऑफ़र कराते हैं तो ऑर्गेनाइजेशन को फ़ायदा ये है कि उसको 20 दिन पहले पैसे मिल जाएंगे। और कस्टमर को फ़ायदा क्या होगा कि अगर वो टाइम पे पेमेंट करता है तो 2% डिस्काउंट मिल जाएगा। अब कंपनी ने क्या डिसीजन करना होता है कि जी देखें यहाँ पर 10 दिन के अंदर अंदर के 20 दिन पहले पैसे मिलेंगे तो जो 30 दिन की फाइनेंसिंग के ऊपर कॉस्ट आनी थी वो कम हो जाएगी, तो कॉस्ट जो होती है Account Receivable की वो कम हो जाएगी। लेकिन उसकी अदर साइड कि आपने 30 दिन के अंदर अगर कोई देता हंड्रेड डॉलर की सेल थी तो 30 डेज बाद थर्टी डॉलर मिलने थे, हंड्रेड डॉलर मिलने थे, लेकिन अगर 10 डे में मिलेगा तो वो हंड्रेड डॉलर नहीं मिलेंगे, 2% डिस्काउंट के बाद वो नाइन्टी एट डॉलर मिलेंगे, नाइन्टी एट डॉलर मिलेंगे। It's mean कि आपका जो रेवेन्यू होगा वो डिक्रीज कर जाएगा। तो ऑर्गेनाइजेशन ने ये डिसाइड करना होता है कि इन दोनों का इम्पैक्ट क्या है और ये, ये ऑफ़र करवानी है कि नहीं करवानी। तो उसमें सिंपल जिस तरह हमने पहले डेज में देखा था कि हम नेट, नेट शेल देखते हैं कि जी बेनिफिट ज़्यादा हुआ कि नुकसान ज़्यादा हुआ, तो अगर बेनिफिट ज़्यादा हो रहा होगा तो हम डिस्काउंट दे देंगे, ऑफ़र करवा देंगे, और अगर बेनिफिट नहीं हो रहा होगा तो हम डिस्काउंट ऑफर नहीं कराएंगे। तो एग्जाम्पल से इसको एक अंडरस्टैंड करते हैं। तो ये एक एग्जाम्पल है इस क्वेश्चन इससे रिलेटेड। वो कहते हैं कंपनी है, Max has the raw material with current annual usage जो है उसका eleven hundred use, eleven hundred units है।
Each finished product produce require one unit of this raw material. The variable cost 1500 incur another 800 variable cost. उसके बाद सेल प्राइस दे दी 3000, टर्म दे दिया 30 डेज क्रेडिट पीरियड जिसको हम कहते हैं। वेरिएबल कॉस्ट दे टोटल, तो 1500 को और 800 को सम अप किया तो 2300 आपकी टोटल वेरिएबल कॉस्ट है। सेल प्राइस उसने दे दी thirty thou-, 3000। Estimate 80% of its customer will take 2% discount and then offering the discount will increase the sale of the finished product 50 units. अब वो क्या कह रहा है कि अगर आप 2% डिस्काउंट ऑफर करवाते हैं तो उससे आपकी सेल बढ़ जाएगी और 80% कस्टमर ऐसा होगा जो कि उसको इस ऑफर को अवेल करेगा। तो 50 यूनिट बढ़ेंगे तो इसका मतलब पहले आप 1100 यूनिट थे तो अब आपके 1150 यूनिट हो जाएंगे, ठीक है। अब और वो कह रहा है कि but will not alter its bad debt percentage, कहता है बैड डेट्स के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और oppor-, opportunity cost of fund investment, fund investment से मुराद क्या होता है, वो जो Account Receivable के लिए आपको पैसा रिक्वायर्ड होता है वो फोर्टी परसेंट, फोर्टीन परसेंट है। Company has the average collection period is 40 days, तो अगर 40 डेज एवरेज कलेक्शन पीरियड है तो टर्नओवर कितना बना 365 डिवाइड बाय 40, तो 9.1। और वो कहता है कि अगर आप 2% डिस्काउंट दे देंगे और विद इन 10 डेज उनसे लेना शुरू कर देंगे तो वो आपका चेंज हो जाएगा कि आपने दिया टेन, अ, थर्टी टू टेन, तो 10 दिन के अंदर अंदर तो आपका एवरेज कलेक्शन पीरियड 40 से किधर पे आ गया, 25 पे। तो 365 डिवाइड बाय 25 करेंगे तो एवरेज कलेक्शन पीरियड आ गया 14.6। तो अब ऑफर करना है कि नहीं करना, तो इसके लिए कैलकुलेशन में यही हमें चाहिए होता है, वही जो पहले टेबल बनाया था, तीन चीज़ें। सबसे पहले देखेंगे कि इसकी वजह से टोटल सेल में कितना फ़र्क आएगा। देखें कंट्री, अ, सबसे उसके लिए हम क्या करेंगे, contribution of the present plan, present plan present unit कितने थे यहाँ पर हमारे पास मेंशन दिया हुआ है, प्रेजेंट यूनिट है 1100, ठीक है। सेल प्राइस भी दी हुई है, वेरिएबल कॉस्ट भी दी हुई है, तो डेटा पुट करते हैं तो 1100 मल्टीप्लाई करेंगे सेल प्राइस कितना कंट्रीब्यूशन पर, तो वो कितना 3000 माइनस 2300, तो ये अगर आप करेंगे तो ये बन जाएगा आपके पास 770000। उसके बाद कंट्रीब्यूशन प्रपोज, तो प्रपोज में हमारे पास उसने कहा था 50 यूनिट इंक्रीज करेंगे, तो 50 यूनिट इंक्रीज कर दें, 1150 हो गया, मल्टीप्लाई बाय 3000 माइनस 2300, तो ये 700 को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा 805000। It's mean कि ऑफर कराने से आपकी टोटल सेल में कितना चेंज आ गया, टोटल इंक्रीज जो आ गया वो 3500 इंक्रीज आया, क्योंकि ये देखें ये प्रपोज्ड है तो प्रपोज में आपको ज़्यादा आ रहा है तो ये इंक्रीज आ गया 35,000 का।
अच्छा, उसके बाद हमने निकालना होता है सेकंड पॉइंट। सेकंड पॉइंट होता है कॉस्ट ऑफ मार्जिनल इन्वेस्टमेंट। तो सबसे पहले हमने प्रपोज लेना है। फार्मूला तो आपको याद होगा, प्रीवियस हमने स्लाइड में देखा था फार्मूला ये। तो ये फार्मूला होता है total variable cost of annual sale divide by turnover of the account receivable. तो डेटा पुट कर लेते हैं यहाँ पर डायरेक्ट। तो 2300 वेरिएबल कॉस्ट है, प्रपोज यूनिट थे 1150, डिवाइड कर देंगे इसको हम थ्री सिक्सटी फाइव और उसको डिवाइड कर देना है हमने 25, जो कि क्वेश्चन में मेंशन है कि अब एवरेज कलेक्शन डेज कितने हैं 25। तो कैलकुलेशन करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी one eight one one six four. उसके बाद हमने प्रेजेंट डेटा पुट करना है। प्रेजेंट डेटा में 2300 ही आएगा, मल्टीप्लाई बाय 1100 आ जाएगा, डिवाइड करेंगे 365 और उसको डिवाइड कर देंगे, हमारे पास प्रेजेंट में कितना है 40 डेज, तो 40 पे उसको डिवाइड कर देंगे। जब उसको 40 पे डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी two seven eight zero double two. और अगर हम यहाँ पर ये देखें कि हमारे पास कितना डिक्रीज़ आया, तो यहाँ पर आप नोट कर सकते हैं कि देखें प्रेजेंट से प्रेजेंट में ज़्यादा है और प्रपोज में कम है, तो हमें बेनिफिट होगा। कितना बेनिफिट हो रहा है तो कैल इसमें से इसको लेस करें तो बेनिफिट कैलकुलेट हो जाएगा। रिड्यूस कितना हो गया हमारे पास nine six eight five eight. ये पैसे हमें सेव हुए क्योंकि हमें प्रेजेंट में कम है, ज़्यादा है, प्रपोज में कम है। और इसकी कॉस्ट कितनी दी हुई है हमें 14% क्वेश्चन में एक दो बार चेक कर लेते हैं, 14%, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम लोग 0.14 से, तो आपके पास टोटल कॉस्ट ऑफ सेविंग आ जाएगी 13560। ये हमारी सेविंग आ गई। अब बैड डेट्स के बारे में उसने क्वेश्चन में खुद मेंशन किया हुआ है कि जी हमारे यहाँ बैड डेट्स में कोई चेंज नहीं आया, तो हम भी बैड डेट्स का कॉलम निकाल दिया। But cost of cash discount, cost of cash discount third चीज़ इसमें क्या आ गई, वो ये था कि देखें जब आप डिस्काउंट देंगे तो आपको पैसे कम मिलेंगे, वो जो कम पैसे मिलेंगे वो आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है। अब वो कितने कम मिलेंगे, तो यहाँ पर क्लियर किया हुआ क्वेश्चन के अंदर उन्होंने कि 80% लोग जो हैं वो ये 2% डिस्काउंट अवेल करेंगे। It's mean कि 2% का जो नुकसान है वो 80% कस्टमर ने हमें देना है, तो वो हमारी कॉस्ट है। तो हमारे पास देखें टोटल सेल, टोटल यूनिट कितने सेल आउट होने थे 1150, एक यूनिट की सेल प्राइस थी 3000 और इसमें से 80% लोगों ने हमें डिस्काउंट अवेल कर लेना, और कितना डिस्काउंट अवेल करना है point zero two mean two percent. तो कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी डबल फाइव।
टू डबल ज़ीरो। अब यहाँ पर देखें ये हमें बेनिफिट हो रहा है, ये भी बेनिफिट हो रहा है और ये हमारी कॉस्ट है तो इसको बीच में से लेस कर देंगे तो हमें टोटल जो होगा net profit from intention of the propose cash discount वो आ रहा है हमारे पास सिक्स सिक्स फोर ज़ीरो नेगेटिव में। नेगेटिव से मुराद ये है कि हमें कॉस्ट ऑफ कैश डिस्काउंट ज़्यादा है और उसकी वजह से जो बेनिफिट हो रहे हैं वो हमें कम हो रहे हैं। तो अगर रिज़ल्ट पूछा जाए तो हम ये कहेंगे कि हमें डिस्काउंट ऑफ़र नहीं करवानी चाहिए। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़।